Hello candidates and welcome to government crackers. So as you all know कि बहुत सारी स्ट्रैटेजी की वीडियोस एग्जामिनेशन रिलेटेड मैंने ऑलरेडी जो है यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दी हैं, चाहे वो आपके 60 डेज़ प्लान हो, 30 डेज़ प्लान हो, 45 डेज़ प्लान हो, अलग-अलग स्ट्रैटेजीज मैंने डिस्कस कर दी हैं। मैंने आपकी मिस्टेक्स भी यूजुअली बताई हैं जो आप लोग एग्जामिनेशन में करते हैं, किस तरह से आपको current affairs को टैकल करना है, किस तरह से बाकी सब्जेक्ट्स को टैकल करना है, क्या आपके सिलेबस होते हैं current affairs को लेके और बाकी सेक्शंस को लेके, उसके लिए भी मैंने पूरा का पूरा एक डिटेल्ड एनालिसिस, उसके लिए भी वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। जिन भी लोगों ने अभी तक नहीं देखा है वो जाके उनको वॉच आउट कर सकते हैं। Alright, apart from that when we are very close to the examination, तो अभी तक हमने ऑलमोस्ट चीज़ें कवर की होंगी। कुछ लोगों ने प्रॉबेबली पढ़ना भी स्टार्ट करा होगा, जिन्होंने स्टार्ट करा होगा उनके लिए तो थोड़ी सी डिले हो गई है, but then still we can't lose hope and हम अपनी तरफ से 100% देंगे। तो, अ, एग्जामिनेशन अगर मैं लास्ट पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं या स्टार्ट करने के लिए बोलूँ, अ, लास्ट 30 डेज में, तो होता ये है कि आपको इंपॉर्टेंट सेलेक्टिव टॉपिक्स पढ़ने होते हैं, seeing your previous year papers, उनको एनालिसिस करके कि कहाँ से बेसिकली क्वेश्चन ज़्यादा आए हैं एंड प्रोबेबिलिटी कहाँ से है कि आपको क्वेश्चंस लेके आना, because current affairs is a section जिसमें आपको क्वालिफाइंग मार्क्स भी अगर आप लेके आते हैं तो आप बाकी सेक्शंस पे डिपेंडेंट हो सकते हैं कि आप एग्जाम को ईजिली क्वालिफाई कर ले जाएंगे। ठीक है, तो दोनों पर्सपेक्टिव से ये अच्छा है। तो यहाँ पे आज हम बात करने जा रहे हैं कुछ ऐसे सेलेक्टिव टॉपिक्स की, और आने आने आगे आने वाले 30-40 डेज में हम यही करने वाले हैं कि हम बहुत ही सेलेक्टिव टॉपिक्स को देखेंगे और सेलेक्टिव टॉपिक्स को जो है हम स्टडी करने वाले हैं, जहां से एग्जामिनेशन में प्रॉबेबली आपके 70 टू 80% ऑफ क्वेश्चंस आएंगे। And then there will be a weekly section जहां पे हम एमसीक्यूज भी डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर पेपर्स में आए हुए, और साथ ही उन्हीं बिहाफ पे जो इस बार current affairs हैं उनसे रिलेटेड फॉर प्रैक्टिस बेसिस पूरे वीक के will discuss current affairs also. ठीक, will make a interactive session. तो सेशन से रिलेटेड आपको नोटिफिकेशन जो है ऑलरेडी चैनल पे मिलेगा, इसीलिए आप लोग को चैनल सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही टेलीग्राम पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, govtcrackers प्रिपरेशन के नाम से वहाँ पे ग्रुप है, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसे मैंने बोला यूट्यूब पे आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और अगर लास्ट मोमेंट किसी को प्रिपरेशन करनी है, उसके पास नोट्स कंप्लीट नहीं है, सो कंपाइल फॉर्म में यहाँ पे आपको बिल्कुल शॉर्ट एंड क्रिस्प नोट्स मिलेंगे, लाइक उसको पढ़ के और वीडियोज़ लेक्चर देख के आप इजीली एग्जामिनेशन क्लियर कर सकते हैं। और उसमें भी जो सेलेक्टिव टॉपिक्स हैं वो मैं आपको यहाँ यूट्यूब में बता रही हूँ। ठीक है, और इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे आप हमारी क्वेरीज को, आप अपनी क्वेरीज पुट अप कर सकते हैं। तो आज हम बेसिकली डिस्कस करने जा रहे हैं बैटल्स को। इस वीडियो को मैंने दो पार्ट में बनाया है। फर्स्ट पार्ट में मैं ancient and pre medieval discuss करूंगी। सेकेंड पार्ट जो होगा वीडियो का वो मिडिवल एंड आपका मॉडर्न डील करेगा। ठीक है, तो आज हम बात करने जा रहे हैं बैटल्स इन एंशिएंट हिस्ट्री। तो ये कब से कब तक होगा? ये आपका एंशिएंट टाइम से लेके, यानी जो आपका वैदिक टाइम से था, ठीक है, जो स्टार्टिंग हुई थी वहाँ से लेके एट्थ सेंचुरी एडी तक पहले हम इस पार्ट में सेशन को देखेंगे। और उसके बाद एट्थ सेंचुरी से लेके जब तक बाबर ने अटैक नहीं किया था, यानी जो दिल्ली सल्तनत का स्टैब्लिशमेंट हुआ था जहाँ से आपका मिडिवल स्टार्ट होता है, हम वहाँ तक डिस्कस करने वाले हैं। तो दो पार्ट्स में आपके ये सेशंस डिवाइडेड हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट बैटल्स हैं, इनके बारे में आपको जानना ज़रूरी है। ईयर याद कर लीजिए किसके किसके बीच में ये लड़ाइयाँ हुई थी और इसका आउटकम क्या था वो आपको यहाँ पे देखना है, because ये एग्जाम में बहुत जनरली पूछ लिया जाता है। So the very first is, सबसे पहले बात होती है आपकी कॉन्क्वेस्ट ऑफ नंदा एम्पायर, जो कि आपका सबसे पहले स्टार्टिंग में हुआ था 320 बीसी में। किसके किसके बीच में हुआ था ये आपको पता है, चंद्रगुप्त मौर्य एंड धनानंद हुआ था। धनानंद जो थे वो आपके नंदा डायनेस्टी के लास्ट रूलर थे और उसके बाद इनके बाद जब चंद्रगुप्त मौर्य ने इनको जो है डिफीट किया तो उसके बाद टोटली नंद डायनेस्टी जो है वो ख़त्म हो गई और यहाँ से आपकी इस बैटल के बाद से स्टार्ट हुई है चंद्रगुप्त मौर्य का अगला डायनेस्टी जो उन्होंने सेटअप किया, जो कि आपका मौर्यन डायनेस्टी है। तो एट टाइम्स आपको फर्स्ट एंड लास्ट रूलर हर डायनेस्टी का याद करना बहुत ज़रूरी है। और ये भी क्वेश्चन इस तरह से इस फॉर्म में भी पूछा जा सकता है दैट कि लास्ट नंदा डायनेस्टी के रूलर कौन थे या नंदा डायनेस्टी को एंड करने वाला जो रूलर था वो कौन था। तो वहाँ पे आपको बताना होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य जो थे उन्होंने नंदा डायनेस्टी को जो है दी एंड किया है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको डायग्राम भी दिखाया हुआ है, मैप में आप देख सकते हैं कॉन्क्वेस्ट पूरा का पूरा नंदा डायनेस्टी का जिसको एंड किया है चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट उस पर, जो कि है हमारा बैटल ऑफ हाइपासिस, जो कि है 326 बीसी में। किसके किसके बीच में हुआ था? ये हुआ था आपके अलेक्जेंडर एंड पोरस के बीच में, जिसमें अलेक्जेंडर ने डिफीट किया था किंग पोरस को and impressed by the bravery of Porus उन्होंने अलाउ किया पोरस को कि वो अपनी किंगशिप जो है वो उस एरिया में रिटेन कर सके, क्योंकि जो बैटल है बहुत ही इमेंसिव बैटल हुई थी एंड बहुत अच्छे से पोरस ने जो है अपने आप को बचाने की कोशिश की थी, ठीक है। सो ये आपका बैटल ऑफ हाइपासिस हो गया। Next is Seleucid Mauryan war, जो कि आपका 303 बीसी में हुआ था। It was between Chandragupta Maurya and Seleucus Nicator. इसमें हुआ था चंद्रगुप्त ने डिफीट किया था सेल्यूकस को एंड उसकी डॉटर को मैरी कर दिया था ताकि एक पीस ट्रीटी साइन हो सके, जिसके बदले में फाइव हंड्रेड एलिफेंट्स दिए गए थे। तो पहले आपको चल पता है कि जो एम्पायर को एक्सटेंड करने के लिए यूजुअली क्या होता है कि उस एरिया में जो भी लड़की होती थी उससे शादी कर लेते थे ताकि जो है डाउरी में रीजन को ऑक्यूपाई कर सके या एज अ ट्रीटी साइन करके बाकी एरिया में भी अपने किंगडम को एक्सटेंड कर सकें, ठीक है। सो ये एक और बैटल मैंने आपको बताई। नेक्स्ट इज बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, कालिंगा वॉर। सो 262 बीसी में हुआ था। अशोका एंड राजा अनंत पद्मनम के बीच में ये बैटल हुई थी। मैप में आप देख सकते हैं पूरा का पूरा diagram. It was one of the bloodiest war of human history, जिसमें, uh, you know thousands and lakhs of peoples were killed from both the side. And, uh, Ashoka ने इस बैटल के बाद से ही बेसिकली एक प्लेज लिया that he will adopt non violence, and उन्होंने बाद में बुद्धिज़्म इसी बैटल के बाद अडॉप्ट कर लिया था, ठीक है। Next, next is first Huna invasion 458 AD, जो कि आपका स्कंदगुप्त जो कि गुप्ता एम्पायर के थे एंड तोरामना जो हुना, uh, डायनेस्टी के थे, uh, उनके बीच में हुआ था। तो हुनास क्या थे? हुनास आपके नोमैडिक ट्राइब्स थे जो सेंट्रल एशिया से आए थे और नॉर्थ वेस्ट इंडिया में उन्होंने अटैक किया था। सो, अगर आप देखेंगे मैप में, इंडिया में उस टाइम आने के लिए बहुत सारे पासेस थे। पासेस क्या होते हैं? आपके स्मॉल, अ, जो रूट्स होते हैं, अ, माउंटेन्स के बीच में, उसके थ्रू आए थे। तो जो ये आए थे वो आए थे आपके खैबर पास से। तो ये भी आप याद रखिए, हुना ने इन्वेजन किससे किया था? खैबर पास से किया था, ठीक है। Apart from that Gupta empire ने हुना इन्वेजन को डिफीट तो किया था, लेकिन हुनास भी बहुत स्ट्रांग थे और इस, अ, डिफीट के बाद जो हुना को हुई है, इस अटैक के बाद जो है even Gupta dynasty, Gupta empire भी काफ़ी हद तक जो है पावर में रिड्यूस हो चुका था, क्योंकि बहुत ज़्यादा, अ, मैनकाइंड का, मैन फोर्स का इसमें जो है वो लॉस हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट, अ, बात करते हैं सेकेंड हुना इन्वेजन हुआ 470 एडी में। ये आपके किसके किस में बीच में हुआ? सो इसमें मिहिरकुला जो कि हुना डायनेस्टी के थे एंड गुप्ता एम्पायर के बीच में हुआ। तो जब आपका स्कंदगुप्त, जब ये सेकेंड इन्वेजन हो रहा था तो आपके स्कंदगुप्ता की जो है वो डेथ हो चुकी थी और हुनाज ने दोबारा अटैक किया और उन्होंने गुप्ता को टोटली कंट्रोल ओवर कर लिया, because Skandagupta के बाद जितने भी रूलर्स आए वो उतने अच्छे, अ, पावर को स्टैब्लिश नहीं कर पाए, इसीलिए जो है गुप्ता एम्पायर आपका डिटोरिएट हो गया। हाउ एवर 30 ईयर्स तक हुनाज ने रूल किया, बट उसके बाद अगेन हुनाज को बाहर निकाला गया, किसके किसके थ्रू? अ, यशोधर्मन एंड नरसिम्हन गुप्ता, जो कि दोबारा गुप्ता डायनेस्टी को उन्होंने एस्टैब्लिश करने में दे वर ऑल सक्सेसफुल, ठीक है। सो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। I hope मैं इसको स्टोरी के फॉर्म में बता रही हूँ ताकि आपको बोरिंग भी ना लगे और आप इजीली चीज़ों को समझ पाएँ।
उसके बाद जो इम्पोर्टेंट बैटल हुई थी that was raid of Mohammad bin Qasim, जो कि आपका 695 से 715 में हुआ था। ये आपका हुआ था बिन कासिम एंड राजा दाहिर के बीच में। इसमें क्या हुआ था, बिन कासिम जो है इन्होंने अटैक किया था राजा दाहिर, जो कि सिंध एंड मुल्तान थे प्रेजेंट पाकिस्तान के, और बिन कासिम ने फिर सिंध और मुल्तान को आ, हासिल कर लिया था। एंड इस वॉर से बेसिकली आपका जो मुस्लिम कॉन्क्वेस्ट है वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये कहीं ना कहीं स्टैब्लिश हुआ था, ठीक है। सो ये पहला एक बैटल थी जिसमें मुस्लिम इन्वेजन में कहूँगी धीरे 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 वो स्टैब्लिश हो रहा था। तो ये आपकी इम्पॉर्टेंट बैटल्स थी एंशिएंट टाइम तक की, जो कि प्री मिडिवल में बोलूँगी उस टाइम तक की ये चार इंपॉर्टेंट बैटल्स थी। अब हम आते हैं बैटल्स जो कि आपकी एट्थ सेंचुरी से लेके और बाबर के अटैक यानी प्री मिडिवल टाइम तक मैं बोलूँगी ये बैटल्स चली हैं, ठीक है। उसके बाद मिडिवल एंड मॉडर्न पे हम अलग-अलग जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो होता है इन्वेजन ऑफ मोहम्मद गजनी, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने नाम सुना होगा। 1001 टू 1025 इसमें गजनी एंड इंडियन रूलर्स थे। हुआ ये था कि मोहम्मद गजनी जो थे उन्होंने इन्वेड करा था वेस्टर्न रीजन ऑफ इंडिया को 17 टाइम्स, ठीक है। फर्स्ट रेड में उन्होंने डिफीट करा था एंड कैप्चर करा था जयपाल को, और 1018 में उन्होंने मथुरा को अटैक करके चंद्रपाल को किल किया था। लास्ट अटैक जो उन्होंने अपना 1025 में किया था उसमें उन्होंने ऑलमोस्ट डिमोलिश किया था सोमनाथ टेम्पल को। तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेम हो जाते हैं कि एक तो उनकी रेड की time that was 17 times, second is कि उन्होंने कौन से टेम्पल को, कभी-कभी पूछा जाता है कौन से टेम्पल को डिमोलिश किया था, तो ये सोमनाथ टेम्पल था, ठीक है। तो आप इसको ध्यान रखिएगा। उसके बाद हुआ था आपका फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन 1191, मोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में हुआ था। This was basically the first war of Hindu Rajput king and a Muslim invader. इसमें हुआ था, इसका नाम तराइन इसलिए पड़ा क्योंकि थानेसर डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा में, उसके पास ये प्लेस है तराइन, तो इसलिए इसका नाम बैटल ऑफ तराइन दिया गया। So first and second battle of Tarain इस तरह से इसके नाम दिए गए हैं। So first battle of Tarain में आपका पृथ्वीराज डिफीट हो गया था मोहम्मद गौरी से, ठीक है। अब आते हैं second battle of Tarain. Second battle of Tarain उसके अगली ही साल हुआ, जो कि दोबारा मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ, और इस बैटल में Mohammad Ghori defeated and killed Prithviraj Chauhan, ठीक है। And this was then historical event जिसने मुस्लिम फाउंडेशन को हिंदू लैंड पे रख दिया था आफ्टर दिस वॉर, ठीक है। सो फर्स्ट में क्या हुआ, पृथ्वीराज ने डिफीट किया था मोहम्मद गौरी को, और सेकंड में हुआ ये कि मोहम्मद गौरी ने डिफीट भी किया और पृथ्वीराज को मार भी दिया।
उसके बाद इसी में आपका एक और बैटल हुआ था, ठीक है, बैटल ऑफ चांदवार, जो कि 1194 में हुआ था। इसमें मोहम्मद गौरी और जयानंद दोनों के बीच में बैटल हुआ था और वहाँ पे मोहम्मद गौरी ने जयानंद को मार दिया था, ठीक है। Next battle of Ghakkar and Ghori, ये, अ, इसमें आपका ये one hundred and, a, 1206 में हुआ था बिटवीन घक्कर एंड मोहम्मद गौरी। इसमें, अ, आप जैसे मैप में देख सकते हैं कि जब स्लेव डायनेस्टी कुतुबुद्दीन ऐबक ने बना दी थी और जो रूलर थे दिल्ली सल्तनत के Mohammad Ghori, while returning to Ghazni he was attacked by Ghakkars. So Ghori ने फाइनली घक्कर जो कि ट्राइब थी उस ट्राइब के अटैक को सेव भी किया एंड फाइनली जो है उन्होंने घक्कर्स को किल आउट भी कर दिया, ठीक है। तो ये थी battle of Ghakkar and Ghori, ठीक है। Next is battle of Indus, जो कि आपका 1221 में हुआ था। ये किसके किसके बीच में हुआ था? ये हुआ था आपका Genghis Khan and Jalaluddin Mingburnu. And दूसरा आपका इसी में मंगोल इन्वेजन भी है जो कि गेंगिस खान के थ्रू हुआ था। इसमें generals of Genghis Khan and different rulers थे। तो फर्स्ट बैटल की मैं बात करूँ जो कि बैटल ऑफ इंदस है, इसमें विक्ट्री हुई थी मंगोल्स की। Jalaluddin Mingburnu fleds away in India by crossing Indus, तो इस तरह से वो जीत गए थे। और सेकेंड बैटल में क्या हुआ था, गेंगिस खान ने इन्वेड करा था पंजाब, कश्मीर और दिल्ली सल्तनत को। नेक्स्ट फिर हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट हुआ टर्किश इन्वेजन। क्वेश्चन इस फॉर्म में आप प्रीवियस ईयर पेपर्स उठा के देखेंगे तो ऐसा पूछा गया है कि टर्किश इन्वेजन किसने स्टार्ट किया था, तो वो आपको ध्यान रखना है। टर्किश इन्वेजन जो है अलाउद्दीन खिलजी के थ्रू हुआ था 1296 टू 1310 में, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी जो आपको पता है was a very ruthless ruler, जिन्होंने कई बार रेड करा, बहुत सारी वॉर्स की और फाइनली खिलजी डायनेस्टी को नदर्न इंडिया में स्टैब्लिश किया 1303 में। अब आप इसको मूवी से रिलेट कर सकते हैं, पद्मावत मूवी जो है उन्होंने अटैक किया था चित्तौड़, रानी पद्मावती, आपने देखा होगा मूवीज़ में। उस टाइम पे वहाँ पे लेडीज़ ने जौहर परफॉर्म किया था और खिलजी के दो भाई भी थे, उलुग खान एंड नुसरत खान, जिन्होंने, अ, सोमनाथ टेम्पल, अ, टेंपल से बहुत सारा खजाना लूटा था। अ, साथ ही 1307 में उन्होंने जो है, अ, देव, देवगिरी को भी कैप्चर किया था, ठीक है। And he attacked many, uh, South Indian empires also, जैसे कि आपका बलगना हो गया, वरांगल हो गया, होयसला हो गया और मदुराई किंगडम। सो अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत ज़्यादा अटैक्स एंड रेड्स किए, तो ये इंपॉर्टेंट, अ, मैंने कुछ और एक्स्ट्रा पॉइंट्स भी बताए, अगर आप चाहें तो आप ध्यान में इन बैटल्स को भी रख सकते हैं।
अब there are some in between battles also, जैसे अब लास्ट एक बैटल एंड होने जा रही है, ठीक है, तो उसके, अ, बीच में कुछ बैटल्स और हुई थी जो इतनी इंपॉर्टेंट तो नहीं है बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे जिनका मैंने अभी जिक्र किया आपसे कि मोहम्मद, अ, अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत सारी और भी बैटल्स किए थे। तो बैटल ऑफ बलगना की मैं बात करूँ तो ये अलाउद्दीन खिलजी और रायकरण के बीच में हुआ था, जो कि किंग ऑफ बलगना थे। तो रायकरण ने बेसिकली, अ, डिफीट हुए थे ये, अ, दिल्ली सल्तनत में जो, अ, खिलजी हैं उनसे, और राय करण ने अपनी डॉटर, अ, देवाला देवी को जो है वो मैरी किया था खिलजिर खान से, जो कि थे सन ऑफ अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। सेकेंड बैटल की बात करूं, बैटल ऑफ देवागिरी, तो इसमें मलिक गफूर और राय रामचंद्र के बीच में हुई थी। मलिक गफूर जो स्लेव था अलाउद्दीन खिलजी का, जो कि आपने मूवीज़ में भी देखा होगा, उसने अटैक करा था राय रामचंद्र यादव को और देवगिर को कैप्चर करा था। राय रामचंद्र जब डिफीट हो गए थे तो उन्होंने अगेन, अ, एक अलायंस बनाने के लिए अपनी डॉटर की शादी करा दी जत्यपाली अलाउद्दीन खिलजी के साथ, ठीक है। उसके बाद आता है आपका फर्स्ट बैटल ऑफ वारंगल, जो कि आपका Prataparudra second and Malikuddin and Jaju के बीच में हुआ था। Prataparudra second of Kakatiya dynasty ruling kingdom of Warangal, इन्होंने, अ, ही वॉज डिफीटेड, आ, क्योंकि एक वेल इक्विप्ड बहुत ही अच्छा अटैक हुआ था अलाउद्दीन खिलजी की। तो जैसे आपको पता है अलाउद्दीन खिलजी की तरफ से जितनी भी बैटल्स हुई हैं बहुत ही वेल इक्विप्ड एंड उसकी आर्मी तो बहुत अच्छी थी, ठीक है। तो बैटल्स के मामले में जब भी आए तो आप अलाउद्दीन खिलजी की आर्मी और एडमिनिस्ट्रेशन ज़रूर पढ़िएगा इन डिटेल इन डेप्थ, ठीक है। उसके बाद आता है आपका सेकंड बैटल ऑफ वारंगल, जो आपका मलिक कफूर एंड प्रतापरुद्रा टू के बीच में हुआ था। मलिक गफूर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, स्लेव था अलाउद्दीन खिलजी का। और इस तरह से इसी बैटल के बाद जो आपकी काकतीय डायनेस्टी है उसका यहाँ पे दी एंड हुआ था। तो किसने दी एंड किया था ये क्वेश्चन आ जाता है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि मलिक कफूर ने एंड किया था, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं बैटल ऑफ अमरोहा। अमरोहा जो है आपकी मलिक कफूर एंड अली बेग और टाटक के बीच में हुई थी। ये बैटल बेस-, अ, बेसिकली जो स्लेव था अलाउद्दीन खिलजी उसकी and rulers of Delhi Sultanate and two Mongol generals Ali Beg और तारतक उनका नाम था। यहाँ पे मंगोल गॉट डिफीटेड, ठीक है, ये, अ, इसका कंक्लूजन है। उसके बाद आता है आपका battle of Madurai. Battle of Madurai again Malik Kafur and Veeraballala third of Hoysala kingdom के बीच में हुआ था। इसमें अगेन, अ, जो है वो मलिक कफूर जीत गया था and Veera Ballala was killed in this battle, ठीक है। उसके बाद आपका जो लास्ट हुआ था इंपॉर्टेंट बैटल्स, अ, जो मैं बता रही हूँ, इतने इंपॉर्टेंस नहीं है इसमें, आप बैटल ऑफ रांगल चाहे तो याद कर सकते हैं, बट उसके अलावा मुझे नहीं लगता, अ, कुछ इंपॉर्टेंट है, बट फिर भी मैं आपकी नॉलेज के लिए इसे बता रही हूँ। नेक्स्ट है आपका बैटल ऑफ माबर, जो कि आपका 1343 में हुआ था विक्रम पांड्या एंड मलिक कफूर के बीच में। इसमें विक्रम पांड्या की जो पांड्या डायनेस्टी थी, अ, ही गॉट डिफीटेड, अ, इन्होंने मलिक कफूर को डिलीट किया था और इस तरह से जो है स्लेव डायनेस्टी का दी एंड हुआ था, ठीक है। तो बैटल ऑफ माल-, माबर में आपका स्लेव डायनेस्टी का दी एंड हुआ था क्योंकि इसने जो है मलिक कफूर को डिलीट कर, अ, डिफीट कर दिया था। नेक्स्ट आपका जब अब मोस्ट इंपॉर्टेंट जो, अ, बैटल आता है प्री मिडिवल में, वो आपका आता है तैमूरियन इन्वेजन, ठीक है, जैसे तैमरलियन इन्वेजन और किस तरह से दिल्ली को कैप्चर किया गया था। तो ये आपका हुआ था 1398 में तिमूर एंड नसरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक के बीच में। तो तिमूर ने इन्वेड किया था नॉर्थ इंडिया को and he crossed Indus rivers on twenty fourth September 1398। उन्होंने फिर अटैक किया दिल्ली सल्तनत को, अ, और उस टाइम पे दिल्ली सल्तनत जो है वो रूल हो रहा था नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह तुगलक, जो कि तुगलक डायनेस्टी जिन्होंने स्टैब्लिश करी थी। तिमूर जो थे उन्होंने, अ, प्रॉपरली पूरी तरह से तुगलक को डिफीट करा एंड अराउंड इसमें 1 lakh soldiers were killed brutally and Delhi was plundered, ठीक है। सो ये आपका तैमरलियन इन्वेजन हो गया। ये आपके मैंने एंशिएंट एंड प्री मिडिवल से बताया। इसी तरह नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको मिडिवल से और मॉडर्न तक का बताऊंगी और उसके बाद हम इसी तरह और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। एंड जैसे मैंने बोला कि हम वीकली current affairs भी, अ, सॉल्व करना, एमसीक्यू भी सॉल्व करना डिस्कस करेंगे, जहाँ पे लाइव इंटरेक्शन होगा और आपकी अच्छी परफॉर्मेंस होगी, ठीक है। So all the best and keep preparing. And अगर आपको किसी भी तरह की हेल्प चाहिए हो just visit to W W W dot government crackers dot com और वहाँ से आप अपना स्टडी मटेरियल लेके, if you are struggling for study material you can purchase, otherwise there are lots of videos related to current affairs, you can have a look. And I will see you in the next session. Till then, जय हिंद।